हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का अपना प्यारा सा YouTube channel toppers classes by SSS में फिर से एक बार पुनः स्वागत है। अभी हम लोग JAC board term one exam के लिए क्लास 12 Physics में मोस्ट इम्पोर्टेंट एमसीक्यू यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर को पढ़ेंगे। यह हमारा Physics में ऑब्जेक्टिव का तीसरा वीडियो है, देखिए ध्यान से अंतिम तक। प्रश्न नंबर एक, किसी माध्यम की आपेक्षिक परावैद्युतता एप्सिलॉन आर होती है। ऑप्शन ए होगा एप्सिलॉन बटे एप्सिलॉन नॉट. याद रखिएगा, किसी माध्यम की आपेक्षिक परावैद्युतता यानी परावैद्युतांक एप्सिलॉन आर का फॉर्मूला होता है एप्सिलॉन बटे एप्सिलॉन नॉट. एक का सही उत्तर ऑप्शन ए होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर दो, एक बिंदु आवेश Q से R दूरी पर विद्युत विभव का मान होता है। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा, वन बटे four pi epsilon naught into Q बटे आर। एक बिंदु आवेश Q से स्मॉल आर दूरी पर विद्युत विभव का मान कितना होगा? ऑप्शन ए सही उत्तर, वन बटे four pi epsilon naught into Q बटे आर। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, आवेश का पृष्ठ घनत्व बराबर होता है। आवेश का पृष्ठीय घनत्व बराबर होता है कुल आवेश बटे कुल क्षेत्रफल, यानी तीन का सही उत्तर ऑप्शन बी होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर चार, पानी का परावैद्युत स्थिरांक होता है 80 यानी 80। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा क्वेश्चन नंबर चार का। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर पांच, कैपिटल आर त्रिज्या की पृथ्वी की विद्युत धारिता होती है। ऑप्शन बी सही उत्तर, four pi epsilon naught into R. आगे देखिए क्वेश्चन नंबर छः, क्वेश्चन नंबर छः देखिए, एक एम्पियर बराबर होता है, एक एम्पियर में एक कूलाम बटे एक सेकेंड होता है। छः का सही उत्तर ऑप्शन ए होगा, एक एम्पियर बराबर एक कूलाम बटे एक सेकेंड होता है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, विद्युत वाहक बल की इकाई है वोल्ट यानी जूल प्रति कूलाम। विद्युत वाहक बल की इकाई होती है जूल प्रति कूलाम, जिसको वोल्ट कहते हैं। सात का सही उत्तर ऑप्शन सी होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर एट, स्मॉल टी समय तक धारा आई के प्रवाह के कारण कैपिटल आर प्रतिरोध के चालक में उत्पन्न ऊष्मा होती है। I square into R into T. आठ का सही उत्तर ऑप्शन सी होगा, आई स्क्वायर आर टी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर नौ, पांच टेस्ला का चुंबकीय क्षेत्र बराबर होता है। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा, पांच गुना वेबर प्रति मीटर स्क्वायर। पांच टेस्ला का चुंबकीय क्षेत्र पांच वेबर प्रति मीटर स्क्वायर के बराबर होगा। नौ का सही उत्तर ए होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस को देखिए, प्रत्यावर्ती धारा का आरएमएस मान यानी आईआरएमएस और प्रत्यावर्ती धारा का शिखर मान यानी आई नॉट के बीच संबंध होता है। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा, आईआरएमएस बराबर zero point seven zero seven I naught. याद रखिएगा, प्रत्यावर्ती धारा का आरएमएस मान और शिखर मान यानी आईआरएमएस और आई नॉट के बीच रिलेशन होता है। Option C I R M S बराबर zero point seven zero seven I naught, option C सही उत्तर होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, कोणीय आवृत्ति ओमेगा वाले प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में कैपिटल एल प्रेरकत्व वाले प्रेरक द्वारा उत्पन्न प्रेरणिक प्रतिघात यानी प्रेरकीय प्रतिघात का मान होता है। एक्स एल बराबर फॉर्मूला होता है ओमेगा एल, ओमेगा एल। ग्यारह का सही उत्तर ऑप्शन बी होगा, एक्स एल बराबर ओमेगा एल। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर बारह, शक्ति गुणांक के लिए निम्नलिखित में कौन संबंध सही है? शक्ति गुणांक का कौन ठो फॉर्मूला है खोजिए। ऑप्शन सी सही है, शक्ति गुणांक बराबर यथार्थ माध्य शक्ति बटे आभासी माध्य शक्ति। बारह का सही उत्तर शक्ति गुणांक के लिए ऑप्शन सी सही फॉर्मूला होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह, कार्बन प्रतिरोध के हरे रंग के कोड का मान है। कार्बन प्रतिरोध में हरे रंग के कोड का मान पाँच होता है। तेरह का सही उत्तर ऑप्शन सी होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह यानी फोर्टीन, चुंबकीय क्षेत्र कैपिटल बी वेक्टर में भी वेग से गतिशील आवेश स्मॉल क्यू पर लगने वाला बल का व्यंजक क्या होगा? क्वेश्चन बोल रहा है चुंबकीय क्षेत्र बी में भी वेग से गतिशील आवेश क्यू पर लगने वाला बल का सूत्र क्या होता है, व्यंजक क्या होता है? ऑप्शन ए सही उत्तर होगा, एफ एम वेक्टर बराबर Q into V cross B. चौदह का सही उत्तर ऑप्शन ए होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, ट्रांसफार्मर के लिए निम्नलिखित में कौन सही है? ट्रांसफार्मर के लिए निम्नलिखित में कौन सही है? ऑप्शन डी सही है, डी। यह एसी वोल्टता को बढ़ाता या घटाता है, यानी ट्रांसफार्मर का काम है एसी वोल्टेज को कम बेसी करना, यानी पंद्रह का सही उत्तर हो जाएगा option D, transformer AC voltage को बढ़ाता घटाता है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह, चुंबकीय ध्रुव प्रबलता का एसआई मात्रक है एम्पियर मीटर। सोलह का सही उत्तर ऑप्शन सी होगा, चुंबकीय ध्रुव प्रबलता का एसआई मात्रक होता है एम्पियर मीटर। सोलह का सही उत्तर ऑप्शन सी होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह, पृथ्वी के चुंबकीय ध्रुव पर नमन कोण का मान होता है 90 डिग्री। सत्रह का सही उत्तर ऑप्शन बी होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 18, निर्वात की चुंबकीय प्रवृत्ति का मान होता है शून्य होता है। निर्वात की चुंबकीय प्रवृत्ति का मान शून्य होता है। 18 का सही उत्तर ऑप्शन डी होगा, ऑप्शन डी सही उत्तर 18 का। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 19, चुंबकशीलता म्यू के लिए निम्नलिखित में कौन संबंध सही है? चुंबकशीलता म्यू का सूत्र कौन तो है, खोजिए। म्यू बराबर सूत्र होता है बी बाई एच। 19 का सही उत्तर चुंबकशीलता म्यू बराबर बी बाई एच होगा, ऑप्शन बी सही उत्तर। 19 का सही उत्तर ऑप्शन बी म्यू बराबर बी बाई एच। आगे देखिए question number 20, last question देखिए 20, चुंबकीय याम्योत्तर में पार्थिव व चुंबकीय क्षेत्र कैपिटल बी, नमन कोण डेल्टा, वेक्टर बी का क्षैतिज घटक बी एच और वेक्टर बी का ऊर्ध्वाधर घटक बी भी हो तो निम्नलिखित में कौन सही है? खोजिए ए बी सी डी कौन सही है, खोजिए। ऑप्शन ए सही है, क्षैतिज घटक बी एच बराबर B cos delta. Twenty number प्रश्न का ऑप्शन ए सही उत्तर होगा, बी एच बराबर बी कॉस डेल्टा। तो चलिए, यह हमारा फिजिक्स एमसीक्यू का छठा वीडियो था, जिसमें हम लोग अभी 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव प्रश्न उत्तर को देखें, जो आपके JAC board first term exam के लिए क्लास 12 फिजिक्स के लिए वरदान साबित होगी। मिलेंगे फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.